युहन्ना की पहली पत्री पांचवां अध्याय जिसका यह विश्वास है कि इशु ही मसीह है वे परमेश्वर से उत्पन हुआ है और जो कोई उत्पन करने वाले से प्रेम रखता है वे उस से भी प्रेम रखता है जो उस से उत्पन हुआ है जब हम परमेश्वर से प्रेम र और उसकी आग्याएं कठी नहीं, क्योंकि जो कुछ परमेश्वर से उत्पन हुआ है, वह संसार पर जै प्राप्त करता है, और वह विजय जिस से संसार पर जै प्राप्त होती है, हमारा विश्वास है. संसार पर जै पाने वाला कौन है? केवल वह, जिसका यह विश्वास है कि इश्व परमेश्वर का पुत्र है. यही है वह जो पानी और लोहु के द्वारा आया था, अर्थात इश्व मसी, वह न केवल पानी के द्वारा, बरन पानी और लोहु दोनों के द्वारा आया था, औ आत्मा हैं क्योंकि आत्मा सत्य है और गवाही देने वाले तीन हैं आत्मा और पानी और लोहु और तीनों एक ही बात पर सम्मत हैं। उसने उसे जूटा ठहराया क्योंकि उसने उस गवाही पर विश्वास नहीं किया जो परमेश्वर ने अपने पुत्र के विशे में दी है। अनन्त जीवन तुम्हारा है और हमें उसके सामने जो हिया होता है वह यह है कि यदि हम उसकी इच्छा के अनुसार कुछ मांगते हैं तो वह हमारी सुनता है और जब हम जानते हैं कि जो कुछ हम मांगते हैं वह हमारी सुनता है तो यह भी जानते हैं कि जो कुछ हमने उससे मांगा वह पाया है। यदि कोई अपने भाई को ऐसा पाप करते देखे जिसका फल मृत्यू न हो तो बिंती करे और परमेशर उसे उन के लिए जिन्होंने ऐसा पाप किया है जिसका फल मृत्यू न हो जीवन देगा। पाप ऐसा भी होता है जिसका फल मृत्यू है। इसके विशय में मैं बिंती करने के लिए नहीं कहता। सब्रकार का धर्म तो पाप है परन्तु ऐसा पाप भी है जिसका फल मृत्यू नहीं। हम जानते हैं कि जो कोई परमेश्वर से उत्पन हुआ है वह पाप नहीं करता। पर जो परमेश्वर से उत्पन हुआ उसे वह बचाए रखता है और वह दुष्ट उसे छूने नहीं पाता। हम जानते हैं कि हम परमेश्वर से हैं और सारा संसार उस दुष्ट के वश में पड़ा है और यह भी जानते हैं कि परमेश्वर का पुत्र आ गया है और उसने हमें समझ दी है कि हम उस सच्चे को पहचाने और हम उसमें जो सत्य है अर्थात उसके पुत्र यिश्य मसी में र चाये रखो